दोस्तों, कैसे आप लोग? तो CTET के गणित में क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, क्योंकि गणित एक ऐसा विषय है जिसको लगता है, जिसको समझ में आ गया उसके लिए बहुत बेहतर है, बहुत ही सरल विषय है, जिसको नहीं समझ में आया उसको गणित ही पहाड़ जैसा प्रतीत होता है। इसी पहाड़ के बोझ को कम करने के लिए CTET में गणित के अध्याय को जोड़ा गया है प्राइमरी में, और अपर प्राइमरी के लिए वो साइंस के लिए है और आर्ट के लिए नहीं है, लेकिन प्राइमरी के लिए अगर आपको पढ़ने पढ़ाना है, एक अध्यापक बनना है, तो उसके लिए आपको गणित पढ़ना पड़ेगा। गणित पढ़ने के लिए कुछ बातों का विशेष ध्यान देना है कि गणित जो प्राथमिक कक्षा में CTET के लिए पढ़ना है वो गणित UPTET गणित से थोड़ा सा अलग है। और गणित के साथ साथ पंद्रह नंबर के गणित के प्रश्न आएंगे और पंद्रह नंबर के गणित के शिक्षा शास्त्र के प्रश्न आएंगे। तो गणित के शिक्षा शास्त्र में जो प्रश्न आएंगे उसको क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, उसके विषय में भी हम आपसे बात कर लेते हैं, आपसे चर्चा कर लेते हैं। जैसे गणित में भी CTET का जो प्रश्न है या जो CTET का पेपर होता है उसमें सीधे गणित के प्रश्न नहीं पूछे जाते, एकदम सीधे नहीं पूछे जाते। अगर सीधे पूछे गए तो एकदम इजी पूछे जाएंगे, या तो प्रश्न को थोड़ा सा घुमाकर पूछा जाएगा। उसका उद्देश्य यह है कि प्राथमिक कक्षा में यदि आप जा रहे हैं, जैसे आपको गुणनखंड पढ़ाने हैं, तो गुणनखंड पढ़ाने के लिए क्या करते हैं हम, जैसे कह दिया कि वह तीन अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या क्या होगी जिसको तीन चार पाँच से भाग देने पर पूरी तरह विभाजित हो जाए। तो पहले हम लोग क्या करते थे कि तीन चार पाँच का एलसीएम लेते थे, जैसे तीन चार पाँच का एलसीएम साठ आया, फिर साठ का गुणन बनाते थे, साठ गुणे एक, साठ गुणे दो, साठ, जब तक तीन अंक की बड़ी संख्या न प्राप्त हो जाए। लेकिन बाद में लोग लगा नहीं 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 ये तो सरल इससे हो सकता है, उल्टे आते हैं, कल तीस उसका एलसीएम ले लेते हैं, फिर उसके सबसे बड़ी संख्या में भाग देते हैं, जो शेष बचेगा वो घटा देंगे, बची हुई संख्या तीन अंक की वह सबसे बड़ी संख्या होगी जो तीन चार पाँच से विभाजित हो जाएगी। तो इस तरह से हम इस पद्धति से कैसे यहां तक पहुंचे, यहां से हम यहां तक कैसे पहुंचे, यह विधि ही CTET है, यह विधि ही CTET पास करने की कुंजी है। अब जैसे प्रश्न पूछ दिया, ऐसे प्रश्न CTET में देखेंगे आप गणित के प्रश्नों में, तो इस तरह के प्रश्न ही पूछे जाते हैं। जैसे मैं आपके समझाने के लिए बता रहा हूं, जैसे दो आदमियों में सौ रुपये इस प्रकार वितरित करना है कि पहले व्यक्ति को दूसरे व्यक्ति से दस रुपये अधिक मिले। तो हम लोग वैसे क्या यूज करते हैं, x x plus ten equal to hundred, माना एक पहला एक्स पाता, दूसरा एक्स से ज्यादा दस पाता, एक्स प्लस टेन, इस तरह सॉल्व करते हैं। लेकिन अगर प्राथमिक कक्षा में तो क्या करेंगे, अगर बालक को पढ़ाने के लिए क्या इस्तेमाल करेंगे, भैया सौ रुपये था, दस को ज्यादा चाहिए, पहले दस निकाल को रख दो, फिर जितना बचा सबको आधा आधा दे दो, और फिर इसको ज्यादा देना उसको वही दस बढ़ा दो, तो दस घटाया कितना बचा नब्बे, और फिर दो लोग को बांटना है तो पैंतालीस पैंतालीस, जिसको दस ज्यादा देना उसमें दस जोड़ दो, माने को पचपन मिला दूसरे को पैंतालीस। तो इस प्रकार से किस पद्धति का हमने प्रयोग किया, किस शिक्षण विधि का, गणित की कक्षा में, गणित की कक्षा में एक अध्यापक को गणित को पढ़ाने के लिए किस किस चीज का प्रयोग करना है, प्रयोग का मतलब फिर आगे फिर शिक्षण विधियां, शिक्षण पद्धतियां। लेकिन उसके साथ साथ हमें केवल केवल एक कक्षा में गणित पढ़ाने का ही दायित्व तो नहीं है। जैसे अगर ये पूछ दिया कि गणित में लड़के तेज होती हैं, लड़कियां तेज होती हैं, दोनों होते हैं, कोई नहीं होता। अब एक अजीब सा प्रश्न है, लेकिन यहाँ पे क्या है, ऐसा कुछ नहीं है, लड़के और लड़कियां दोनों हैं। अब प्रश्न भी पूछा भी प्रश्न है, कभी शायद आप पेपर में देखिएगा कि गणित लड़कियों को जल्दी समझ में आता है, लड़के गणित प्रश्न जल्दी समझते हैं, दोनों नहीं समझते, दोनों समझते हैं। तो यहाँ किसी भी जेंडर कुछ नहीं है, ये मेथड है कि आप पढ़ाते कैसे हैं, हमें कैसे गणित सिखाना है। तो इस चीज को CTET में इसलिए सम्मिलित किया गया है ताकि एक अध्यापक बनने के बाद या एक CTET वह अध्यापक तलाशता है जिसके अंदर गणित पढ़ाने के लिए तरीके हों। तरीके कैसे पढ़ाना है, किस शिक्षण विधि का प्रयोग कक्षा में कब करना है, कब खेल विधि का प्रयोग करना है, कब अन्वेषण विधि प्रयोग करना है, कब विश्लेषण, कब संश्लेषण, कब आगमन विधि, कब निगमन विधि। इन विधियों के साथ साथ गणित के प्रश्न कैसे पूछे जाते हैं, जैसे हम लोग पढ़ते हैं लस और मस, यहाँ आएंगे तो सार गुणन, सार गुणन, सार गुणनखंड, इस तरह के नए शब्द मिलेंगे, अनुवर्ती, पूर्ववर्ती या उत्तरवर्ती। तो फिर यहाँ पे आने के बाद हमें प्राथमिक कक्षा में गणित को किस तरह से बालक को समझाने हैं या एक अध्यापक का कक्षा में क्या रोल होगा, किस विषय मतलब किस अध्याय के लिए कौन सी शिक्षण विधि प्रयुक्त होती है या किन किन शिक्षण विधियों का प्रयोग किस किस कक्षा में किया जाता है, और यदि बालक गणित नहीं सीख पा रहा है उसके लिए क्या करना है, यदि कोई बालक गणित तेजी सीख रहा है, उसी के बगल में बैठा हुआ बालक गणित से दूर भाग रहा है, तो हमें क्या ऐसा करना चाहिए या किस तरह से हम किस तरह से हम क्या कर सकते हैं, गणित की शिक्षण को और रोचक बना सकते हैं। गणित किसे कहते हैं, गणित की परिभाषा क्या है, गणित विज्ञान है कि कला है, गणित की भी अपनी भाषा होती है, गणित का भी अपना साहित्य होता है। इन सभी चीजों को हमें CTET में गणित के लिए, CTET में जो गणित का तीस प्रश्न है, अगर तीस में पच्चीस सही करना है तो इस तरह से हमें गणित पढ़ना है। केवल सवाल को ही सॉल्व नहीं करने, क्योंकि जो सवाल भी आते तो सीधे नहीं पूछे जाते। पंद्रह तो आ गए गणित के शिक्षा शास्त्र और गणित, लेकिन वह पंद्रह भी इस तरह से लॉजिक के प्रश्न होते हैं, इस तरह के लॉजिक के होते हैं कि उस पंद्रह को भी टच करने के लिए, पहुंचने के लिए हमें सीधे रास्ते के साथ साथ एक अध्यापक वाली डगर में चलेंगे, तभी जाके हम गणित में स्कोर कर पाएंगे। और अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो एनसीईआरटी की कक्षा तीन चार पाँच गणित की जादू के नाम से किताब आती है, उसको भी ले लीजिएगा। उसके बाद आप पेपर सॉल्व करिएगा, आप अपने आप में बेहतर फील करेंगे। उसके बाद भी यदि आप मेरे साथ जुड़ना चाहते हैं तो मेरी ऑनलाइन क्लासेस प्रारंभ हो चुकी हैं और आप उससे जुड़ सकते हैं, जहां पे हम भी CTET के रूप पढ़ाएंगे, क्योंकि आपको लगता है कि आप जहां पढ़ते हैं, जहां पढ़ाया जा रहा है, यहाँ वास्तव में CTET की तरह पढ़ाया जा रहा है, नहीं पढ़ाया जा रहा है, तो उसके लिए आप पिछले प्रीवियस ईयर के पेपर रखिएगा, फिर एक तरफ गणित के अध्यापक से जो पढ़ाएंगे उनके क्वेश्चन को देखेगा, फिर आप समझ जाएंगे। और खासकर मेरी वीडियो के इतना फर्क पड़ा कि बहुत सारे जनपद ऐसे थे जहाँ पे गणित पर्यावरण पढ़ाने की पद्धति में सुधार किया गया, अब वास्तव में उसे CTET की भांति पढ़ाया जा रहा है और बड़े-बड़े कोचिंग संस्थानों ने ऐसा फॉलो किया। वरना पहले सभी लोग गणित की तरह गणित पढ़ाते थे, लेकिन कहीं ना कहीं आ, सकारात्मक प्रभाव पड़ा। तो मैं ये चाहूँगा ये विजय रथ आप लोग आगे जारी रखें और आप सब इतना बेहतर परिणाम दे, इतना बेहतर तरीके से समझे ताकि आप खुद ब खुद अपने आप में एक अध्यापक को फील करें। हो सकता है क्योंकि आप जानते हैं अध्यापक का दर्जा संविधान की दृष्टि से देखिएगा तो सबसे बड़ा दर्जा में एक है। पहले तो अध्यापक को कर्मचारी नहीं माना जाता था, ठीक है, और आज भी नहीं माना जाता। उसका रीजन क्या है आप बताइएगा, जैसे हम बता रहे हैं आपको। तब तक के लिए अगर आप, जैसे अगर Telegram से आप नहीं जुड़े मेरे तो Telegram से जुड़ जाइएगा, सर्च करिएगा दुर्गेश सर, आप आएगा E-Learning With Durgesh, उसे ज्वाइन कर लीजिएगा, या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी लिंक, वहां से ज्वाइन कर लीजिएगा। फेसबुक पेज पे भी E-Learning With Durgesh के नाम से आप वहां भी ज्वाइन कर सकते हैं। और ऑनलाइन क्लास के लिए 6306344367 पे आप ज्वाइन CTET लिखकर भेज दीजिएगा। तो आप यदि आपको जरूरत पड़ती है तो, अन्यथा आप अपने आप में खुद बेहतर हैं, आप बेहतर कर सकते हैं। यदि आपको लगता है कि शायद आप मुझसे जुड़कर कुछ बेहतर कर सकते हो तो आपका मोस्ट welcome है। और ऐसा आप बिना जुड़े भी कर सकते हैं क्योंकि मैं आपको गाइड करता रहा हूँ, आगे करता भी रहूँगा। तो बाकी आप स्वतंत्र, अगर कहीं आप बेहतर जगह जुड़ना चाहते हैं तो अगर आप कहीं जुड़ के पढ़ना चाहते हैं तो आप मेरे साथ जुड़िए, आपका मोस्ट welcome है और आपका स्वागत है। हाँ, मैंने एक प्रश्न पूछ कहा था कि अध्यापक का दर्जा बड़ा क्यों है। आप भी एक अध्यापक बनने जा रहे हैं तो अध्यापक गरिमा एक बड़ी होती है। जैसे अगर आपको कहीं गड्ढा खुदवाना है तो आपने कुछ मजदूर रख दिए, तो उन्होंने दो दिन काम किया, फिर उसके बाद एक हफ्ते बाद आ रहे हैं, क्या एक हफ्ते बाद गड्ढा खोदने के लिए, तो अगर वो एक हफ्ते तक नहीं है तो गड्ढा आपका नहीं खोदेगा, या एक हफ्ता बाद आने के बाद अगले दिन वो एक, एक ही दिन में सारा काम नहीं कर सकते। लेकिन एक अध्यापक क्या है, जैसे आप एक अध्यापक हो जाएंगे, अचानक किसी कारणवश से कार्यकाल दो दिन आपकी छुट्टी हो जाती है, आपकी तबीयत सही नहीं, तो अगले दिन जाके आप क्लास को क्या कर सकते हैं, आप उस तरीके से पढ़ाकर अपनी पिछली चीज़ों को उस दिन मैनेज कर सकते हैं। लेकिन CTET हमें क्या सिखाता है, इसके लिए आपको गणित में पढ़ना पड़ेगा। क्या बच्चे को एक साथ बांट किया सकता है या क्या बच्चे को एक ही दिन पढ़ाया जा सकता है? इसलिए गणित का जो अध्ययन अध्यापन है उसको हम CTET की बात ही पढ़ेंगे। और CTET का सिलेबस आप एक बार पूरा देख लीजिएगा, हम भी कल CTET का सिलेबस डिस्क्राइब पूरा समझा देंगे आपको। उसके बाद एक एक को आराम आराम से पढ़ेंगे क्योंकि आपके पास समय बहुत है। आप जुड़े रहिएंगे, सफल भी जरूर होंगे, क्योंकि हमें तीस में तीस नहीं लेकिन तीस में पच्चीस जरूर करना है। तो बस आप साथ दीजिए, हम भी आपके साथ हैं। और इस वीडियो को सभी प्रशिक्षकों तक शेयर कर दीजिएगा। आपके साथ ही आप सभी को जय हिंद, जय भारत।